मैगी तो आप सभी ने बहुत बार बहुत तरीके से बनाकर खाई होगी। एक बार आप मेरी इस तरीके से बनाकर देखिए, यकीन मानिए फ्रेंड्स आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel और प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें कढ़ाई में दो चम्मच के करीब तेल ऐड करना है। तेल को अच्छे से गर्म करने के बाद उसमें थोड़ा सा जीरा डालना है। जीरा को अच्छे से चटकने के बाद ही हमें कुछ ऐड करना है। जीरा हमारा अच्छे से हो गया, उसके बाद हमें लहसुन ऐड करना है। लहसुन को भी हमें एक दो मिनट तक भूनना है। लहसुन को भूनने के बाद हमें हाफ़ प्याज उसमें ऐड करना है। प्याज भी हमारा अच्छे से होने के बाद हमें उसमें और भी सारी चीज़ें ऐड करनी है। प्याज को भी हमें अच्छी तरीके से भूनते रहना है। प्याज को भूनने के बाद हमें उसमें कुछ हरी मिर्चें ऐड करनी है। मिर्चों को भी प्याज के साथ अच्छी तरीके से भूनना है। मिर्चों को प्याज के साथ भूनने के बाद हमें उसमें टमाटर ऐड करना है। टमाटर को भी दो तीन मिनट तक पकाना है हमें अच्छी तरीके से। टमाटर के बाद हमें थोड़ी सी हल्दी ऐड करना है। हल्दी के साथ भी अच्छी तरीके से भूनना है हमें सारी चीज़ों को। हल्दी ऐड करने के बाद हमें उसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड करना है। नमक के साथ भी हमें सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से भूनते रहना है। फिर हमें थोड़ा सा पानी डालना है वन टू टेबल स्पून के करीब, ताकि हमारी सारी चीज़ें अच्छी तरीके से पक जाए। सारी चीज़ें हमारी अच्छी तरीके से पक चुकी है। उसके बाद हमें एक गिलास के करीब पानी ऐड कर देना है। पानी में एक बॉयल आने के बाद हमें उसमें मैगी ऐड कर देना है। मैगी को ऐड करने के एक से दो मिनट के बाद ही हमें उसमें मसाला ऐड करना है। हमें मैगी को इसी तरीके से पकाते रहना है, बिल्कुल भी ढककर नहीं पकाना है, वरना हमारी मैगी ओवर कुक हो जाएगी। ओवर कुक मैगी खाने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है, इसी तरीके से पकाते रहना है। एक बार आप मेरे इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा, यकीन मानिए फ्रेंड्स आपको रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। प्लीज़ रेसिपी में थोड़े से भी चेंजेस मत करिएगा, वरना टेस्ट चेंज हो जाएगा। फाइनली हमारी मैगी भी रेडी हो गई है, चलिए सर्व कर लेते हैं।
फाइनली हमारी सुपर टेस्टी मैगी रेडी हो गई है। अगर आपको रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.